इस मूवी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है, आज से पाँच हज़ार साल पहले खांडक शहर पे राजा राजकोट करता था। वह बहुत ही अत्याचारी और लोगों पर जुल्म करने वाला राजा था। उस राजा का इरादा सबक का ताज बनाने का था, जो कि उस ताज को पहनेगा वह सारी दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान होगा, जिसके पास सारी शक्तियां होंगी और उसे मारना बिल्कुल नामुमकिन होगा। और ताज बनाने के लिए उसे एक रेयर मेटल अटोलियन की जरूरत है, इसलिए उस राजा ने पहले अपने ही लोगों को गुलाम बनाया और फिर उन लोगों से जबरदस्ती खुदाई करवाता था। लेकिन तभी खानों में खुदाई करते समय एक युवा लड़के को अटोलियन का एक टुकड़ा मिलता है। वह उस टुकड़े को राजा को नहीं देता है और अपने साथ सारे लोगों को विद्रोह करने के लिए उकसाता है। लेकिन इसके लिए राजा उसे मौत की सजा सुनाता है। जैसे ही वह उसे मारने वाला होता है तभी जादूगर उसे वहां से गायब करके ले जाते हैं और सारे जादूगर मिलकर उसे कई सारी शक्तियां देते हैं और उसे अपना चैंपियन डेथ एडम बनाते हैं और वह राजा कोट को मार के उसकी सत्ता को खत्म कर देता है। आज के टाइम में खांडक शहर में इंटरगैंग का कब्जा होता है, जो कि पूरे शहर पर राज करता है। खांडक हमेशा से लोगों का गुलाम नहीं रहा है। वह शुरुआत में एक आजाद शहर हुआ करता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि एक आर्कियोलॉजिस्ट अपने भाई करीम और अपने साथी समीर और इस्माइल की मदद से उस राजा के ताज का पता लगाने की कोशिश करती हैं और वे सभी क्राउन और सबेक को खोजते हुए एक पहाड़ी के पास पहुंच जाते हैं और एड्रियाना को पहाड़ी के अंदर थोड़ी देर बाद ढूंढने पर ताज मिल जाता है। लेकिन तभी इंटरगैंग के लोग उन्हें पकड़ लेते हैं और ताज को अपने कब्जे में ले लेते हैं। और वो इंटरगैंग के लोग जैसे ही इन लोगों को मारने ही वाले होते हैं, एड्रियाना अपनी जान बचाने के लिए ताबूत पर लिखे हुए मंत्र को पढ़ती है। तभी पाँच हजार साल से सोया हुआ एडम अपनी नींद से जाग जाता है और वह जागते ही इंटरगैंग के लोगों से जबरदस्त लड़ाई करता है और उन सबको मार डालता है। तभी उस लड़ाई में आर्टोरियम से बने हुए रॉकेट से वह घायल होकर बेहोश हो जाता है। तभी हमें पता चलता है कि एड्रियाना का एक साथी इस्माइल असल में वह इंटरगैंग का आदमी होता है, जो अपने लिए ताज पाने के लिए एड्रियाना के साथ होता है। तभी एक गवर्नर ऑफिसर अमाडा वालर को इस घटना के बारे में पता चलता है और वो एडम को पकड़ने के लिए हॉकमैन से संपर्क करती हैं। और तभी एडम को रोकने के लिए जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका के लोग आते हैं, जिनमें डॉक्टर फेट साइक्लोन और डॉक्टर एम्स मेसेश्वर होते हैं। और एड्रियाना क्राउन के अंदर एक लाइन पड़ती है, इसमें लिखा गया होता है कि जीवन ही मौत का एकमात्र रास्ता है। एड्रियाना का एक छोटा बेटा होता है जो एडम को खंडार शहर का हीरो मानता है। वह यह समझता है कि तुम खांडक शहर को बचाने और हम लोगों को फिर से आज़ाद करने के लिए आए हो, लेकिन एडम उसकी बातें नहीं मानता और वहां से चला जाता है। और तभी एड्रियाना का बेटा इंटरगैंग के लोगों से पंगा लेता है और अपने आप को बचाने के लिए एडम को बुलाता है और एडम इंटरगैंग के सारे लोगों को मार के उस लड़के की जान बचा लेता है। तभी हॉकमैन और सोसाइटी ऑफ जस्टिस के लोग वहां पर आ जाते हैं। एडम को रोकने के लिए सारे मिलके एडम से लड़ाई करते हैं, उसे रोकने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी वह लोग उसे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। लेकिन तभी डॉक्टर फेट को पता चलता है कि इंडियाना के पास सफ़ेद ताज है, लेकिन वे सारे मिल के भी एडम को नहीं रोक पाते हैं और एडम राजा एनकोट के महल के खंडहर में चला जाता है और डॉक्टर फेट इंडियाना से ताज को देने के लिए कहते हैं, लेकिन वो मना कर देती है और अपने बेटे के साथ ताज को घर पर भेज देती है। और इंडियाना कहती है कि जब तक तुम लोग मुझे सच नहीं बताओगे तब तक मैं तुम्हें ताज नहीं दूंगी। क्या उस ताज को डॉक्टर फेट प्राप्त कर पाएंगे? यह एक रोटेड सीन है, इसे एक बार जरूर देखें।